चलो, तो कल हमने कंपनी अकाउंट्स कंपनी अकाउंट्स में से डिबेंचर्स डिबेंचर्स में कितने क्वेश्चंस लिए, कितने? चार क्वेश्चंस हो गए ना। और कल मैंने सब कुछ मतलब एक्सप्लेन किया था कि उसमें मैंने क्या क्या एक्सप्लेन किया था। पहला तो issue of debentures as an collateral security, याद है? एंट्री करने की जरूरत है क्या? नहीं है, बट देखो ऐसे याद रहता है स्टूडेंट्स को, अभी क्या करें, मतलब नॉर्मल मैंने समझाया होता तो याद नहीं रहता। तो issue of debentures as an collateral security, ये हम एंट्री करने की वैसे जरूरत नहीं है क्योंकि ट्रांजैक्शन हुआ ही नहीं है, बट अगर आपको फिर भी एंट्री करनी हो तो कर सकते हो। ओके, वो एंट्री क्या होगी? Debenture suspense account debit to dash dash percent debentures account, ये एंट्री कर सकते हो। उसके बाद में जब रिफंड हो जाएगा, सॉरी रिपेमेंट हो जाएगा, उस वक्त एंट्री क्या करोगे? रिवर्स एंट्री कर दोगे। क्लियर? वही एंट्री क्या की जाएगी? रिवर्स की जाएगी। क्लियर? ये भी हमने पढ़ा था। उसके बाद में आगे क्या पढ़ा है? हाँ, आगे इंटरेस्ट। इंटरेस्ट का मैंने बताया था पी एंड एल अकाउंट में इंटरेस्ट कितना जाना चाहिए, पी एंड एल अकाउंट में इंटरेस्ट कितना जाना चाहिए पूरे साल भर का, पूरे साल भर का, whether it is paid और not paid. But balance sheet में कितना जाना चाहिए? Interest accrued, okay, interest accrued but not due. इसका मतलब क्या होता है? इंटरेस्ट तीन महीने तो हो चुके हैं बट ड्यू डेट नहीं आई। मैंने आपको बताया था सिचुएशन कब आता है, जब थर्टी फर्स्ट मार्च आपका ईयर एंड है और आप इंटरेस्ट देने की डेट कौन सी पकड़ते हो? थर्टी फर्स्ट दिसंबर और thirty June, thirty thirty first December thirty June, ये आप इंटरेस्ट मतलब देने की डेट पकड़ते हो। तो उस केस में क्या हो जाएगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक इंटरेस्ट दिया, जनवरी फरवरी मार्च का पेंडिंग है और वो दिया नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि ड्यू डेट तो कब आने वाली है? जून में। तो तीन महीने का इंटरेस्ट क्या हो जाएगा थर्टी फर्स्ट मार्च को due, okay, accrued but not due, तो लाइबिलिटी साइड पे हम दिखाते हैं। क्लियर? अगर इंटरेस्ट देने की डेट और ईयर एंडिंग की डेट दोनों सेम ही हो थर्टी फर्स्ट मार्च, तो तो कुछ टेंशन नहीं। क्यों? क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन ही क्या हो गया, इंटरेस्ट पे हो चुका है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्लियर? कोई डाउट? नो? पक्का? ठीक है। तो आगे आगे, और हमने लॉस का देखा था, मतलब कितने भी आप पैसे ले लो, जैसे फॉर एग्जांपल हंड्रेड रुपीज में डिबेंचर इशू किए, क्या करना है, रिडीम रिडीम करना कितने में, वन टेन में। तो क्लियरली क्या दिख रहा है, सौ रुपये लिए एक सौ दस देने, तो दस रुपये क्या है, लॉस है ना, और प्रीमियम पेएबल भी है भाई। तो हमने एंट्री क्या करी, बैंक अकाउंट डेबिट, अगर एक साथ पैसे लिए हो बैंक अकाउंट डेबिट कितना, हंड्रेड, बाद में loss on issue of shares ten, to debenture account hundred, to premium payable कितना, टेन। अभी इसमें मैंने आपको एक सिचुएशन बताई थी, नाइनटी एट पे इशू हो गया और एक सौ पांच पे रिडीम करना है, अट्ठानवे पे इश्यू हो गया है, एक सौ पाँच पे रिडीम करना है, तो कितना लॉस है, सेवन, सेवन का लॉस है, बट प्रीमियम पेबल कितना है, फाइव। तो एंट्री क्या आ गई, bank account debit ninety eight, bank account debit ninety eight, loss account debit seven, to debentures account कितना एक सौ पाँच, टू आगे क्या प्रीमियम पेबल, प्रीमियम पेबल कितना पाँच, डिबेंचर में हंड्रेड गया, प्रीमियम पेबल में कितना गया पाँच। समझ में आ गया? ओके, तो इस केस में वहां पे याद रखना है, इसमें चेंज क्या होता है या क्या हो सकता है, एप्लीकेशन और अलॉटमेंट में पैसे आ गए, तो एप्लीकेशन के टाइम पे वो लॉस नहीं दिखाना है। क्यों क्यों एप्लीकेशन के टाइम पे लॉस नहीं दिखाते? क्योंकि एप्लीकेशन के टाइम पे ये श्योर नहीं होता है कि सभी एप्लीकेंट्स को क्या डिबेंचर्स इशू होंगे। इस वजह से हम क्या करते हैं, अलॉटमेंट के टाइम पे लॉस की एंट्री पास करते हैं, क्योंकि उस वक्त हमें ये क्लियर होता है, क्या क्लियर होता है कि कितने डिबेंचर्स इशू हो रहे हैं और कितना एक्चुअल में लॉस हो रहा है। तो हमने कल एक प्रॉब्लम देखा था जिसमें था पचास रुपए, याद है क्या, पचास रुपए एप्लीकेशन के टाइम पे मिले, फोर्टी फोर अलॉटमेंट के टाइम पे छह रुपए का डिस्काउंट था, और वापस करते वक्त पाँच रुपए एक्स्ट्रा देने थे, पाँच रुपए एक्स्ट्रा देने थे प्रीमियम, बराबर। टोटल लॉस कितना होता है इलेवन, करेक्ट है ना, इलेवन का टोटल लॉस था। कल ही प्रॉब्लम लॉस का वही देखा था शायद से, इलेवन का लॉस है, पाँच रुपए डिस्काउंट है, पाँच रुपए एक्स्ट्रा देना है, मतलब प्रीमियम देना है। तो ऐसे केस में हमने अलॉटमेंट के टाइम पे एंट्री की थी, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट, जो भी है डेढ़ लाख है ना, वन फिफ्टी लाख कितना था कल वो, one fifty lakh into forty four, बराबर वही किया था ना, फोर्टी फोर मिलने वाला है। अलॉटमेंट में कितना मिलने वाला है, फोर्टी फोर। बाद में लॉस लॉस कितना है, one fifty lakh into eleven, बाद में to debentures one fifty lakh into fifty. Why fifty, why not hundred? Fifty क्यों किया, हंड्रेड क्यों नहीं किया? क्योंकि फिफ्टी ऑलरेडी एप्लीकेशन के टाइम पे शेयर कैपिटल में ट्रांसफर किया है। डन, कोई डाउट है नो? पक्का क्लियर? ठीक है, तो यहां पे फिफ्टी ले लिया और आगे क्या, प्रीमियम पेएबल ऑन रिडम्पशन कितना, सेवन पॉइंट है, हाँ मतलब one fifty lakh into five. Clear, कोई डाउट है? ये हमने एंट्री कल पढ़ी थी, उसके आगे का देख लेते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर फोर हो गया ना, वही मैं सोच रहा हूँ इसमें इंटरमीडिएट का ही है क्या आपका बैच स्टार्ट होता है तो इंटर, हाँ अपना क्या है, आप बोलो तो इंटरमीडिएट का पढ़ा देता हूँ सर, एडवांस में पढ़ा दो इंटरमीडिएट। हम जहाँ खड़े होता है क्लास वही शुरू होता है। हाँ तो क्वेश्चन फाइव ना, क्या नाम है? कंट्री, कंट्री, चलो कंट्री क्राफ्ट्स, देख रहे हो, कंट्री क्राफ्ट्स लिमिटेड इश्यूड। अभी यहां पे देखो ठीक से पढ़ना, Country Crafts Limited issued one lakh eight percent debentures of hundred each at premium of five percent payable fully on application, redeemable at premium at rupees ten ten, pass necessary journal entries. तो ये क्या हो गया, देखो ध्यान दो, हंड्रेड है, इश्यूड एट क्या है, फाइव परसेंट प्रीमियम है ना, payable fully on application and redeemable at premium of ten rupees ten. मतलब लेते वक्त लेंगे एक सौ पाँच, लेते वक्त कितना लेंगे एक सौ पाँच, और वापस करते वक्त कितना देंगे एक सौ दस। समझ में आया, एक सौ पाँच लेंगे एक सौ दस वापस करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली लॉस कितना हुआ है, कितना लॉस हुआ है, पांच। लॉस कितना हुआ है, प्रीमियम को टच करने की आदत नहीं जाती है, हाँ, तो प्रीमियम को टच नहीं करना है। जो प्रीमियम आया वो कहाँ पे जाएगा, प्रीमियम अकाउंट में। वो कहाँ पे जाना चाहिए, प्रीमियम अकाउंट में। तो जब पैसा आता है तो उस केस में ध्यान रखना है, उसमें प्रीमियम भी है, वो प्रीमियम अकाउंट में जाना चाहिए, ठीक है। मैं एंट्री करके दिखाता हूँ ताकि एक्सप्लेन करना आसान जाएगा, ठीक है। तो पूरा पैसा एप्लीकेशन के टाइम पे मिला है ना, एंट्री बोलो, bank account debit to to share application account, sorry <laughs> कितना है, एट परसेंट ना, या सिर्फ डिबेंचर एप्लीकेशन दिखा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लिख लो अमाउंट कितना है, ठीक है। चल, अरे ऑफिस से फोन था इस वजह से उठा लिया, मुझे लगा कुछ अर्जेंट है, ऑफिस से जनरली कॉल नहीं आता क्योंकि मैं यहीं पे हूँ ना, ठीक है। तो चलो, bank account debit to debenture application कितना है, कितने total, one lakh, one lakh into one zero five, one lakh into कितना आता है,
नहीं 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 नहीं, one crore five lakhs.
One crore,
Five lakhs.
इसमें पांच लाख का प्रीमियम है, याद रखना, पांच लाख का प्रीमियम प्रीमियम अकाउंट में ही जाना चाहिए, इसका कहीं पे आपको मिक्स नहीं करना है, इसे कहीं पे भी इंक्लूड नहीं करना है। तो बोलो डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट कितना कितना है पूरा? One crore five lakhs, one crore five lakhs.
Crore five lakhs.
Two कितने परसेंट डिबेंचर्स है? Eight percent. पहले लॉस लॉस दिखाना है, वन मिनट, पहले loss, loss on debentures, loss हो रहा है ना, लॉस कितना हो रहा है? दस रुपए। देखो कंफ्यूज मत होना, आपको ये लगेगा सर एक सौ पाँच लिए और एक सौ दस दिए तो पांच रुपए का लॉस है, बट वो जो ऊपर के पांच रुपए जो मिले हैं ना, ओके, वो क्या है? प्रीमियम है। वो हमेशा कौन से अकाउंट में जाता है? प्रीमियम अकाउंट में। तो उससे बिल्कुल भी कहीं पे कैलकुलेशन में इंक्लूड नहीं करना, इस वजह से वो पांच रुपए अलग रखो, वो प्रीमियम अकाउंट में डाल देंगे। तो मतलब बेसिकली प्रीमियम को छोड़ के लिया कितना? हंड्रेड ना, और कितना दे दे? एक सौ दस, मतलब लॉस कितना हो रहा है? टेन। क्लियर? तो यहाँ पे लॉस कितना हो रहा है? वन लाख इंटू टेन ना, टेन लाख। टू कितना? Eight percent debentures account, eight percent debentures account कितना है? वन लाख इंटू बोलो हंड्रेड, कितना? वन करोड़। कितना आता है? वन करोड़। ये तो वन लाख ही हुआ, वन करोड़, बराबर ना। टू सिक्योरिटीज प्रीमियम, देखो मैं क्या कर रहा हूँ, जो प्रीमियम का पैसा वो कहाँ पे डाल रहा हूँ? सिक्योरिटीज प्रीमियम, उससे बिल्कुल भी कैलकुलेशन में रखना नहीं है। तो प्रीमियम कितना है? पांच ना, और प्रीमियम पेएबल कितना है? पेएबल दस। देखो लॉजिकली आप ये नहीं कह सकते प्रीमियम पेएबल पांच है, मतलब सर एक सौ पांच आए एक सौ दस दिए, मतलब प्रीमियम पांच रुपए दिया, नहीं। प्रीमियम हमेशा किसके ऊपर होता है? फेस वैल्यू के ऊपर ना। फेस वैल्यू कितनी है? हंड्रेड। हम कितना वापस करें? टेन। तो प्रीमियम पेएबल कितना दिखना चाहिए? दस। समझा रहे? ठीक है। नहीं तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज क्या होता है, स्टूडेंट का ये कहना होता है सर हमने लिए एक सौ पांच, लिए एक सौ पांच और दिए एक सौ दस, ध्यान दो, एक सौ पाँच लिए और एक सौ दस दिए, इसका मतलब क्या हो गया, पांच रुपए लॉस है और पांच रुपए हम एक्स्ट्रा दे रहे। गलत बात है, हम पांच रुपए नहीं दे रहे, फेस वैल्यू के ऊपर दस रुपए दे रहे। प्रीमियम क्या होता है, which is always calculated above face value. Face value से ऊपर कितना है, टेन है ना, ठीक है। तो इस वजह से वहां पे याद रखना कि ये पांच टू टू प्रीमियम पेएबल। आपको क्या लगा खत्म हो गया, टैली क्यों नहीं हो रहा है? प्रीमियम पेएबल, प्रीमियम पेएबल कितना है, premium payable one lakh into ten, कितना अभी हो गया क्या? अभी ध्यान देना, आपके दिमाग में ये बात आ सकती है, ओके ध्यान दो, ठीक है, सभी लोग ध्यान देंगे। जब हम डिबेंचर्स इशू करते हैं या डिबेंचर रिडीम करते हैं, शेयर्स रिडीम करते हैं, उस वक्त जो प्रीमियम दिया जाता है ना, याद है, वो सिक्योरिटीज प्रीमियम के अगेंस्ट एडजस्ट कर सकते हो। अभी क्या करना है, ठीक से देखो, जब आप एंट्री करते हो ना, तो एंट्री करते हो प्रीमियम पहले कहाँ पे जाना चाहिए, प्रीमियम अकाउंट में, उसमें कोई डाउट नहीं। अभी मैंने प्रीमियम अकाउंट में डाला, यस और नो, यस। उस वक्त कोई भी चेंज मत करो, और बाद में लगता है तो आप एक काम कर सकते हो, ये दस लाख का जो लॉस है ना, ये दस लाख का जो लॉस है वो उसमें से पांच लाख एडजस्ट कर सकते हो, किसके अगेंस्ट, सिक्योरिटीज प्रीमियम के अगेंस्ट, बाद में कर सकते हो। आपको बोला नहीं गया तो कुछ मत करो, ठीक है, बट ये अलाउड है। बट जब भी प्रीमियम आता है सबसे पहली बात याद रखना, वो कहां पे जाना चाहिए, प्रीमियम अकाउंट में। तो पांच रुपए प्रीमियम अकाउंट में गए, बचे कितने, सौ, कितने वापस करने हैं, एक सौ दस, लॉस कितना हुआ दस, प्रीमियम कितना देना है दस, समझ आ गया, ठीक है। और लगता है तो बाद में, बार बार बोल रहा हूं कि आप बाद में आपकी तरफ से शायद से क्वेश्चन आ सकता है, आपने अगर गौर किया सिक्योरिटीज प्रीमियम कहाँ पे रिडम्पशन के लिए भी यूज किया जाता है, प्रीमियम देने के लिए। तो ये प्रीमियम जो दिया है ना पांच रुपए का, पांच लाख का, वो आप क्या, सॉरी ये दस लाख का प्रीमियम जो दे रहे हो ना, ओके, वो प्रीमियम अकाउंट में जो बैलेंस है पांच लाख, उसके अगेंस्ट एडजस्ट कर सकते हो, बट ये बाद में, मतलब पहले ये एंट्री आनी चाहिए। क्लियर, कोई डाउट है? बाद में मतलब कब ये एंट्री करो और उसके आगे लगता है तो कर सकते हो। क्या एंट्री कर सकते हो एडजस्ट करने के लिए? सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट को क्रेडिट दिया, क्या एंट्री कर सकते हो? Securities premium account debit to loss on debenture, पांच लाख तक हो सकता है एडजस्ट। ये बोला तो करना, अदरवाइज मत करो। बोलेंगे नहीं वो, ठीक है, कुछ बोलेंगे नहीं, कुछ नहीं बोला तो इतना ही करना है हमें। क्लियर? क्लियर? सिंपल बात, जब भी प्रीमियम आता है, जब भी प्रीमियम आता है क्या प्रीमियम अकाउंट में जाना चाहिए, ये पहली बात याद रखना है। क्लियर? कोई डाउट है? अगला क्वेश्चन बोलो।
ठीक है, चलो किसी के पास पानी, वाटर, प्योर पानी चाहिए
सर वो मिक्सचर है, कलर से
क्या ये इसमें?
सर पानी है।
उस दिन तेरा पानी भी कुछ तो हुआ था। हाँ,
देसी देसी
अकाउंट की जगह पे मैं आपको लॉ पढ़ाना स्टार्ट करूंगा, या फिर बहुत ही कुछ हो गया तो मैथ्स ही पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा, जो कि मुझे आता नहीं है, क्योंकि उसके बाद में तो क्या पढ़ाते हैं समझ में नहीं आता है। मतलब जिनको इंग्लिश बोलनी नहीं आती उनको भी इंग्लिश आने लगती है। I talk English, I walk English because English is funny language है। कुछ लोगों को ऐसा होता है, थोड़ा सा चढ़ गई इमीडिएटली उनकी इंग्लिश मतलब वो स्टार्ट हो जाते हैं, कैसे मतलब पता नहीं कहाँ से इंग्लिश आ जाती है उनको। हम्म हाँ, और चार पांच सेंटेंस रहते हैं, I like you, you like me. <laughs> अरे अभी ऑब्जर्वेशन देख देख के भी देख देख के भी समझ में आता है ना। हमेशा थोड़ी ना ऐसा होता है कि जैसे कि जहर खाने से मर जाता है आदमी, इसके लिए जहर खाने की जरूरत नहीं होती है, वो देख के भी समझ में आता है ना, देख के सुन के। ठीक है, आपको लगता है ना मतलब मुझे देख के कि हाँ मुझे किसी तरह की कोई आदत नहीं होगी, हाँ लगता है ना? कौन है नहीं बोलने वाला? हाँ, ऐसा कुछ लगता नहीं, हाँ मतलब आप सज्जन हो ऐसा लगता है। हाँ सामने ऐसे कौन इज्जत निकालता है मुंह के सामने। हाँ ठीक है, तो चलो आगे क्या, Simmons Simmons limited issued one lakh twelve percent debentures of hundred each at par, payable in full on application on application. By first April application were received one lakh ten thousand. Debentures were allotted on seventh April, excess money refunded on the same date. You are required to pass journal entries including cash transaction in the books of company. तो क्या करनी है हमें, क्या करना है, एंट्रिया तूने मारी दिल में बजी ये क्या टन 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 आ आ आ नहीं। चलो तो एंट्रीज करनी है, बोलो एंट्रीज कैसे करें। अप्रैल अप्रैल फर्स्ट पे क्या हुआ है, एप्लीकेशन मनी आया ना, कितना है application money, one lakh ten thousand पे हंड्रेड आ गए ना, ओके। और बाकी का हम क्या करेंगे, रिफंड कर देंगे जो भी एक्स्ट्रा मिल गया वो, और बाकी का डिबेंचर अकाउंट में डाल देंगे। तो बोलो जैसा आपने शेयर्स के टाइम पे किया वैसा ही करना है, क्लियर। तो एंट्री बोलो, bank account debit one lakh into sorry one lakh ten thousand आया ना, इंटू हंड्रेड, बोलो कितना आता है, to debenture application account, to debenture application account one crore ten lakh. Thank you. हाँ ये क्वार्टर थोड़ी ना है, ये क्वार्टर नहीं है, ये है बॉटल। क्वार्टर क्या होता है? <laughs> हाँ महंगे। चलो क्या सीखे मैथ्स में, क्वार्टर मतलब वन फोर्थ, वन फोर्थ।
One fourth नंतर
चलो ठीक है आगे। सच में तेरी बोतल में कुछ तो भी है।
सर
चलो बोलो आगे। अरे ध्यान देना, बाकी क्या बातें करो, आप मुझे बिगाड़ क्यों रहे हो? हाँ अलग अलग बातें बता के बिगाड़ रहे हो मुझे। हाँ तो बोलो।
बता रहा है।
हाँ मैं इतना दूध का धुला हूँ, आपको क्या बताऊँ, आप मुझे बिगाड़ क्यों रहे हो? हाँ
हाफ क्वार्टर मतलब नाइन्टी बोले।
हाँ आ गया।
हाँ
वन करोड़ कितना? One crore ten lakh.
जाऊ आपण नंतर
Two. आप कभी भी किसी स्टूडेंट को बोलोगे यहाँ पे क्लास लगाओ तो बोलना सर बहुत अच्छे है, एकदम दूध के धुले हुए हैं, हाँ एकदम सज्जन है, दूध के धुले, ठीक है, डेटॉल के धुले, हाँ। Two eight percent twelve percent debentures.
मग काय झालं?
कितना डिबेंचर में कितना डाले? हंड्रेड ही ना। देखो ध्यान दो, ऊपर के जो दस हजार एप्लीकेशंस आ चुके हैं वो दस हजार एप्लीकेशन रिटर्न करने ना, तो कितने इशू करने? सिर्फ एक लाख ना, एक लाख इंटू हंड्रेड कितना आता है? One crore. To bank account कितना? वन लाख जो एप्लीकेशंस टेन थाउजेंड एप्लीकेशन आए थे ना, एक्स्ट्रा कितने आए थे application? Ten thousand into hundred वापस कर दिया, कितना? टेन लाख ना, टेन लाख रिफंड कर दिया। टेन लाख का रिफंड है, टेन लाख का रिफंड है, टेन लाख का रिफंड है। लिखा। कल से एकदम करोड़ों की एंट्री कर दो, थोड़ी सी रहम खाओ, मुझे एक आधी कार भी गिफ्ट कर दो,
सर ते फक्त वैमनस्यच आहे.
जैगुआर नहीं अल्टो ही सही। लिखा। ये कॉमर्स के स्टूडेंट की यही खास बात बात होती है कि क्लास में बैठते हैं तो करोड़ों की बात है, नीचे ब्रेकफास्ट करने जाते हैं तो ये पंद्रह रुपये निकाल, ये दस रुपये निकाल, <laughs> चलो अलग हमने भी ऐसा ही किया है। वाला क्या है, बिल तू देगा आज, बिल मेरा भाई देगा। <laughs> अगला आगे
सगळ्यांना कॉन्ट्रीब्युशन.
अगला कौन सा है आपको देखो, एक ही चेंज दिखाई देगा, एक ही चेंज वो लॉस का, बाकी कोई चेंज ही नहीं ना एंट्रीज में। डिबेंचर की एंट्री करते हो क्या करते हो, सौ रुपए आ गए आपके पास और एक सौ दस वापस करने हैं, तो टेन रुपीज एक्स्ट्रा वापस करने हैं, तो उसे आप लॉस करके दिखाते हो। एंट्री क्या आती है, बैंक अकाउंट डेबिट हंड्रेड बराबर loss account debit, loss on issue of debenture account debit ten, to debentures account कितना hundred, and to premium payable, वो कि वो जो ऊपर के दस रुपये वो पे करने वाले हो ना एज एन प्रीमियम, तो कितने दस रुपये। इस तरह से आप एंट्री करते हो, उतना ही चेंज है, अदरवाइज कोई चेंज है ही नहीं। अदरवाइज एंट्रीज क्या है, एग्जैक्टली शेयर जैसी ही है। क्लियर? आगे अगला क्या है, X limited issued one lakh twelve percent debentures at of rupees hundred each at discount of ten percent, payable in full on application by thirty first May two thousand seventeen. Application were received for one lakh twenty thousand debentures. Debentures were allotted on ninth June two thousand seventeen. Excess monies were refunded on the same date. Pass necessary journal entries also show necessary ledger account. ठीक है, तो necessary journal entry करने टेन परसेंट डिस्काउंट पे इशू की है, तो टेन परसेंट डिस्काउंट पे कितने, एक लाख ना, एप्लीकेशन एक लाख बीस हजार डिबेंचर्स के मिल गए, उसके ऊपर नाइन्टी मिला ना, नाइन्टी, एक लाख बीस हजार के ऊपर कितना मिला, नाइन्टी, कितना आता है, नाइन्टी पर शेयर मिला ना। अरे वो क्या दिख रहा है, हाँ नाइन्टी, चलो एक लाख बीस हजार इंटू नाइन्टी, अरे करो ना, क्या करो, वन करोड़ एट लाख मैं बोल रहा हूँ करो तो मेरे तरफ देख रहे हैं कि हाँ ठीक है, ऑटोमेटिकली हो जाएगा, कैलकुलेटर पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। हाँ वन करोड़ एट लाख, ठीक है। तो आगे वन करोड़ एट लाख है, उसमें से आपको क्या करना है, वन करोड़ एट लाख में से ये तो पैसे आ गए, आगे क्या करना है, उसमें से कुछ रिफंड करना है। रिफंड कितना करना है, ऊपर ये जो ट्वेंटी थाउजेंड इंटू नाइनटी ना, वो रिफंड करना है। एक्सेस एप्लीकेशन कितने, ट्वेंटी थाउजेंड इंटू नाइनटी, वो रिफंड करना है, करेक्ट है। और आगे और क्या, दस रुपए का डिस्काउंट दिखाना है, बस दस रुपए का डिस्काउंट दिखाना है, ठीक है। और बाकी डिबेंचर्स अकाउंट में कितना जाएगा, एक lakh debentures into hundred face value जाएगी। तो इस केस में एंट्री क्या आती है पहले बताओ मुझे, बैंक अकाउंट डेबिट, डेट कौन सी है, थर्टी फर्स्ट में ना, दिया ना, क्या नहीं दिया, Bank account debit कितना है पैसा? एक लाख बीस हजार एप्लीकेशंस के ऊपर कितना?
Crore eight lakh.
Ninety, कितना था? One crore
Eight lakh. Eight lakh.
To, to क्या?
Debentures
debentures
application account.
Application account कितना? वही वही आएगा ना, कुछ चेंज नहीं। One crore eight lakh, done. आगे बोलो अगला क्या? Debenture application account debit, debenture application account debit, बराबर कितना? वन करोड़ एट लाख आ गया ना। उसमें से याद रखना, याद रखना डिस्काउंट है ना टेन रुपीज का, टेन रुपीज का डिस्काउंट है, और कितने के ऊपर? जितने शेयर्स इशू किए उसका ही डिस्काउंट पकड़ना है ना। बोले एक लाख बीस हजार एप्लीकेशन मिल गए, बट इशू कितने किए? एक लाख ही ना, तो डिस्काउंट कितने का पकड़ना है? एक लाख का ही। तो discount on debenture account debit कितना आता है?
एक लाख
वन लाख इंटू टेन, दस रुपये ना, कितना आता है? टेन लाख। टू टू बोलो
twelve percent debenture account.
बोलो कितने इशू किए? जितना इशू किया उतना ही डालना है ना,
One crore.
One crore ना। टू,
Interest premium वापस.
हाँ, bank refund one lakh into बोलो
वन लाख कैसे ट्वेंटी थाउजेंड आता ना?
ओ ten twenty thousand,
हाँ, twenty thousand into nine.
twenty thousand into कितना डिस्काउंट है? Ten,
Ten ten two lakhs. Sir ten नहीं है सर.
डिस्काउंट
सर नाइन्टी आएगा.
नाइन्टी, तो कितना?
Eighteen lakhs. Eighteen lakhs.
डन। इसके अभी बोला है कि अकाउंट बना दो, ठीक है। अकाउंट बनाना ये तो मैं आपको ही बोलने वाला हूं कि आज घर पे अकाउंट बनाना। अकाउंट बनाते वक्त क्या करना है, सिर्फ सिंपल बात है ना, बैंक अकाउंट के डेबिट साइड पे क्या लिखोगे, to debenture application account one crore eight lakh. बाद में बैंक अकाउंट में bank account debenture application account में क्रेडिट साइड पे क्या लिखोगे, बाय बैंक। बाद में अगले इसमें डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट में क्या लिखोगे, डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट में आप क्या लिखने वाले हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक तो to twelve percent debentures, to twelve percent debenture. अभी जितने डिबेंचर्स एप्लीकेशन के यूज किए हैं उतने ही आप दिखाओगे, कितने, nine one lakh one lakh into one crore eight lakh दिखाओगे ना डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट के डेबिट साइड पे, तो उसमें से हाँ उसमें से डिस्काउंट छोड़ के लिखना है, क्योंकि एप्लीकेशन के टाइम पे डिस्काउंट नहीं आया ना, एप्लीकेशन के टाइम पे डिस्काउंट का मनी आया क्या, नहीं। तो ऐसी केस में आप क्या करोगे, वन लाख इंटू नाइन्टी कर दोगे, मतलब to debentures account one lakh into ninety कितना आता है, ninety lakh, and to bank account refund कितना, eighteen lakh, one crore eight lakh हो गया। बाद में डिस्काउंट के डेबिट साइड पे जाके क्या लिखोगे, डिस्काउंट के डेबिट साइड पे क्या लिखोगे, डिस्काउंट कहां पे ट्रांसफर किया आपने, डिबेंचर्स में ना, टू डिबेंचर्स अकाउंट कितना डिस्काउंट कितना है, दस लाख ना, दस लाख आएगा। डिबेंचर के क्रेडिट साइड पे जाके आप क्या लिखने वाले हो, वही जो डिबेंचर एप्लीकेशन में लिखा था। दो जगह से देखो, डिबेंचर में दो जगह से पैसे आए, ये बात समझ लो। यहाँ पे दो जगह से मतलब कहां से कहां से पैसा है, एक तो नाइन्टी रुपीज आ गए एप्लीकेशन से और दस रुपए किसके, डिस्काउंट के। मतलब पूरा नाइन्टी रुपीज सॉरी पूरा हंड्रेड रुपीज एप्लीकेशन से नहीं आया, उसमें से नाइन्टी एप्लीकेशन में आ गया, दस रुपए डिस्काउंट का है। तो क्रेडिट साइड पे लिखते वक्त क्या लिखना चाहिए, बाय बाय क्या, डिबेंचर की क्रेडिट साइड पे बाय एप्लीकेशन कितना, one lakh into ninety बराबर, एंड बाय डिस्काउंट कितना, वन लाख इंटू टेन। तो ये बात समझ लो कि वहां पे आपको क्या कांस्टेंट रखना पड़ता है एप्लीकेशन। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं डिबेंचर अकाउंट के क्रेडिट साइड पे लिख रहा हूं तो अमाउंट कांस्टेंट रखनी कितनी, वन करोड़, क्योंकि डिबेंचर को हमने क्रेडिट कितना दिया, वन करोड़ का ही क्रेडिट दिया ना। डिबेंचर को कितना क्रेडिट दिया है, वन करोड़ का ही क्रेडिट दिया है, तो डिबेंचर के क्रेडिट साइड पे वन करोड़ ही आना चाहिए। तो वन करोड़ आए कहां से, एक तो एप्लीकेशन से नाइन्टी लाख आ गए और डिस्काउंट से टेन लाख आ गए।
समझ में आ गया? ये समझ में आ गया? कोई डाउट है? फिर से बोलो, debenture application one crore eight lakh, उसमें अठारह लाख किसके है? रिफंड के है ना, अठारह लाख रिफंड के एप्लीकेशन में, और नाइन्टी लाख किसके है? डिबेंचर्स के, बराबर। तो अठारह लाख बैंक में रिफंड होंगे बैंक से, और नाइन्टी लाख डिबेंचर में जाएंगे। तो डिबेंचर के क्रेडिट साइड पे क्या आएगा? नाइन्टी लाख एप्लीकेशन से आ गए, और ऊपर के टेन लाख कहां से आ गए? डिस्काउंट से आ गए। समझ आ गया? ओके, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। लगता है लगता है तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एक अकाउंट बना दो, बैंक बैंक अकाउंट की जरूरत नहीं, आप कौन सा बना दो? Debenture application account and twelve percent debentures account, debenture application account, debenture application account. तो डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट बोलो, डिबेंचर एप्लीकेशन में क्या हो गया? क्रेडिट ना, पहले बाय बैंक कितना है? वन करोड़ एट लाख, उसमें से क्या किया? टू बैंक रिफंड किया ना, कितना किया? एटीन लाख। बाद में टू बोलो डिस्काउंट, नहीं डिस्काउंट किस लिए? एप्लीकेशन में थोड़ी ना डिस्काउंट मिला है, बाकी का नब्बे नब्बे लाख कहां पे गया? डिबेंचर्स में गया, ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर्स। समझ में आ गया? और डिबेंचर्स अकाउंट, डिबेंचर अकाउंट में कितने आ गए? वन करोड़ ना, कहां से आए? एप्लीकेशन के टाइम पे कितने मिले थे? नाइंटी, याद रखना। ओके, उसमें से ऊपर का अठारह लाख रिफंड है, नाइंटी मिले थे, और बाकी दस लाख कहां से आए फिर? डिस्काउंट से। समझा? तो डिबेंचर की क्रेडिट साइड पे क्या आएगा? बाय बाय डिबेंचर एप्लीकेशन कितना? वन लाख इंटू नाइन्टी, कितना आता है? नाइन्टी लैक्स। कितना आता है? नाइन्टी लैक्स। और आगे बाय डिस्काउंट ऑन डिबेंचर तो वन करोड़ आ जाएगा। बैलेंस क्रेडिट डाउन, चलो अगला क्या है, issue of debentures as collateral security, आपके पसंद का। हाँ, कौन सा प्रॉब्लम है ये? खुजली वाला। <laughs> तो ये कौन सा है? कोलेटरल सिक्योरिटी, मतलब एंट्री करने की वैसे जरूरत नहीं, बट उन्होंने बोला एंट्री कर दो। अरे देखो यहाँ पे X limited obtains loan from I D B I of rupees one, क्या ये one crore, giving as collateral security of one crore fifty lakh of rupees hundred ten each, fourteen percent first mortgage debentures. ठीक है, अब ये फर्स्ट मॉर्गेज डिबेंचर्स क्या होते हैं? मॉर्गेज का मतलब क्या है? गिरवी रखना। ठीक है, तो वो आप क्या कर सकते हो, ध्यान दो, ओके, एक एसेट के ऊपर ध्यान दो, एक एसेट के ऊपर लोन क्रिएट मतलब चार्ज क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल सिंपल बात है, डिबेंचर होल्डर बोलेंगे ना हम आपको लोन देंगे लेकिन वापस मिलने का क्या भरोसा, तो हम क्या कहते हैं, हम ए, ये जो हमारे पास मशीन है ना उसको गिरवी रख देते हैं और उसके ऊपर आपको डिबेंचर्स इश्यू करते हैं। मतलब ये मशीन आपके लिए क्या रहेगी, सिक्योरिटी। अगर कल जाके पैसे नहीं मिले तो तुम ये मशीन बेच दो, समझा मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ये मशीन बेच दो। तो वो मशीन के ऊपर पहले मॉर्गेज क्रिएट किया और डिबेंचर इशू किए, एंड सेम सेम मशीन के ऊपर और एक बार मॉर्गेज क्रिएट करके डिबेंचर इशू किए, तो कौन से हो जाएंगे, सेकंड मॉर्गेज। पहली बार मॉर्गेज वही मशीन रखी थी ना, और उसके ऊपर जो डिबेंचर्स दिए उसे क्या कहा जाता है, फर्स्ट मॉर्गेज। और उसी मशीन के ऊपर सेकंड टाइम मॉर्गेज क्रिएट किया गया और नए डिबेंचर्स इशू किए, तो ये कौन सा है, सेकंड मॉर्गेज। समझ आ गया? सेम एसेट के ऊपर आपके दिमाग में आ गया सब पैसे किससे मिलेंगे? सबसे पहले जब एसेट बेची जाएगी तो फर्स्ट मॉर्गेज वाले उनका पूरा पेमेंट किया जाएगा और जो बचा है पैसा वो सेकंड मॉर्गेज वालों वालों को दिया जाएगा। समझ आ गया? ठीक है। तो यहां पे यहां पे उनका कहना यह है कि क्या करेंगे, तो इसमें आपको दोनों चीजें बतानी है। एक तो एंट्री करने की जरूरत नहीं है, पहली बात एंट्री करने की जरूरत नहीं है। और मेथड टू में क्या, अगर एंट्री की तो एंट्री क्या होगी, debenture suspense account debit to कितना, fourteen percent debentures account. Clear? Okay, जब देखो एज एन कोलेटरल सिक्योरिटी आपने डिबेंचर्स रखे तो आपने ये बेचे नहीं, कोई ट्रांजैक्शन हुआ नहीं है, तो ट्रांजैक्शन नहीं हुआ मतलब कुछ कैश आई और मैंने डिबेंचर्स बेचे, ऐसा हुआ है क्या? नहीं। तो कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुआ तो एंट्री करने की जरूरत नहीं है, बट आप एंट्री कर सकते हो, लेकिन उसमें डिबेंचर देने के बदले में अलग कोई कैश मिली नहीं ना। आप बोलोगे सर बैंक लोन के लिए मिली, बट बैंक लोन की एंट्री अलग होती है। बैंक लोन की एंट्री क्या होती है?
Cash account debit to bank loan account, वो अलग एंट्री। अभी डिबेंचर जो दे उसके लिए एंट्री क्या करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एज एन सिक्योरिटी दे रहे हम, हम बेच नहीं रहे। तो क्या, तो इस वजह से वहां पे क्या करेंगे, मेथड वन, मेथड वन बोलो, method two, method one and method two, आगे मेथड वन मेथड टू आगे। So no need to record entry for, no need to record entry for, for क्या, for issue of debentures or for debentures as only only note can be given or note shall be given. Method two, हाँ क्या करना है,
Pass entry.
entry, entry can be recorded as follow. बोलो एंट्री क्या होगी एज सिक्योरिटी, अगर करनी हो तो एंट्री क्या करोगे, debenture suspense account debit fourteen percent ना, to fourteen percent debenture account, fourteen percent ये कौन से फर्स्ट मॉर्गेज है ना,
Debit to एक करोड़।
हाँ, कहाँ पे खो गया केदार? याद हमें? याद आ रही है तेरी याद आ रही है, याद आने से तेरे जाने से जान जा रही है, <laughs> याद आ रही है। हाँ, उसके लिए बोल रहा हूँ, उसे मैं बैकग्राउंड म्यूजिक दे रहा हूँ, उसके जो सिचुएशन है उसको, हाँ, ताकि वो और फील कर सके। हाँ चलो आगे। कहाँ पे हो आज तुम? हाँ, रात को नींद नहीं हुई? हुई? उसके ऊपर भी गाना है, करवटे बदलते रहे सारी रात हम आपकी कसम। हुआ क्या? हाँ, तो एक्सपीरियंस तो है ना, ऐसा थोड़ी ना है कि नहीं है। हाँ, एक्सपीरियंस तो ये बेटी भी है मुझे <laughs> ऐसा कैसे बोल सकता हूँ, नहीं है। ठीक है, तो कोई डाउट? पक्का? ओके, आगे अगला क्वेश्चन बोलो। हाँ, <clears throat> ऐसे गाने का गा के मैम को इम्प्रेस किया था मैंने। हाँ, कैसे आवाज़ पसंद आ गई मुझे पता नहीं उनको, और उनको अच्छे लगते था आवाज़, मतलब मैं मैं गाना गाता था अच्छा लगता था। मैं गिटार भी बजाता था, अभी भूल गया मैं, बहुत साल हो गए। गिटार अच्छा बजा लेता था, बट दस बारह साल से प्रैक्टिस नहीं की तो वो भूल गया मैं सब कुछ। वो होता है ना, वो नोट हो गया, वो सभी, वो प्रैक्टिस रखनी पड़ती है, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं रखी तो वो भूल जाते हो बाद में। ठीक है, तो वो गिटार भी बजा लेता था मैं पहले। ठीक है, हाँ चलो, एक बार मैडम मिल गई, बाद में गिटार बजाने की क्या जरूरत है। <laughs>
एम अचीव हो गया, अब क्या जरूरत है गिटार की.
हाँ वही, ठीक है, आगे।
अच्छी बोलते रे, तुम्हा दोघांना काय त्रास होतोय? तू पण बडबडला का बस, त्याच्यावर पण
<laughs> चलो, issue of debentures in consideration other than cash. Issue of debentures in consideration other than cash.
देखो यहाँ पे X company limited issued ten thousand fourteen percent debentures. देखो अदर देन कैश बोला है, अदर देन कैश मतलब क्या, ये शायद से शेयर्स के टाइम पे हम, हम कहाँ पे पढ़ा था मुझे याद नहीं, शेयर्स से डिबेंचर्स, लेकिन ये मैंने एक्सप्लेन किया था। एसेट आती है, asset account debit to to कौन सा अकाउंट, टू पहले vendor, asset account debit to vendor account, और बाद में वेंडर को हम शेयर्स देंगे। कहाँ पे बताया था मुझे याद नहीं, शेयर्स के टाइम पे बताया, शेयर्स में बताया था ना। तो वैसी ही एंट्री किसके लिए करनी है, डिबेंचर्स के लिए। Asset account debit to vendor account, because asset is okay, asset debit what comes in, और वेंडर क्या है, क्रेडिट the giver. और बाद में जब शेयर्स दिए जाएंगे तो एंट्री क्या आएगी, वेंडर रिसीवर, ये डिबेंचर दिए जाएंगे, vendor receiver, vendor account debit to debentures account. Clear? तो ये एंट्री आ जाएगी। तो चलो, X company X company limited issued ten thousand fourteen percent debentures of nominal value of fifty lakh as follows to sundry persons for cash at ninety percent nominal value of twenty five lakh. मतलब ये देखो नाइन्टी परसेंट नॉमिनल वैल्यू पे इशू किए कितने, पच्चीस लाख के। बाद में ये तो कैश पे हो गया ना। दूसरा जो है वो क्या है, to a vendor for purchase of fixed asset of asset worth rupees ten lakh. देखो टेन लाख के है लेकिन कितने दिए, बारह लाख पचास हजार नॉमिनल वैल्यू के। एसेट टेन लाख की ली थी, एसेट टेन लाख की ली थी, उसके बदले में बारह लाख पचास हजार के दे दिए। बेसिकली प्रीमियम है या डिस्काउंट है, प्रीमियम है डिस्काउंट है। आगे देख लेते, to the banker as collateral security, collateral security करके दे दिए कितने, दस लाख लोन है बट कितने के दे दिए, बारह लाख पचास हजार, मतलब पास नेसेसरी जनरल एंट्रीज। टंग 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 टंग। चलो बोलो एंट्री करनी है ना, क्या करेंगे पहले एंट्री, पहले एंट्री में क्या है, डिस्काउंट है ना। पहला जो है वो कैश पे इशू हो चुका है, पहला सिचुएशन कितना कितना डिस्काउंट है, पहले में एसेट के बदले में दिया है क्या, अरे बोलो पहले सिचुएशन में एसेट के बदले में दिया है या कैश पे दिया है, कैश पे, वो एंट्री अलग। दूसरे सिचुएशन में एसेट के बदले में दिया है और तीसरे सिचुएशन में कोलेटरल सिक्योरिटी करके दिया है। तीनों में फर्क है, तीनों के एंट्रीज हम करेंगे। पहले बोलो एंट्री क्या होगी, बैंक अकाउंट डेबिट पहले सिचुएशन की, वहां पर लिख देना ए सिचुएशन ए, सिचुएशन कौन सा ए, हाँ आपको पता है ना, हाँ वो पहले किया था, हाँ ए हाउसफुल पहले भी किया था ना, आपकी बैच में किया था, नहीं इंटर में किया होगा, पता नहीं चलता मुझे कहाँ पे क्या किया वो। ओके बूढ़ा होने लगा हूँ। हाँ सिचुएशन बोलो ए, अंदर के जान अंदर का जानवर बाहर आना चाहिए। ए। तो bank account debit, bank account debit कितना पैसा आया? बैंक अकाउंट डेबिट कितना आया पैसा बोलो? नाइन्टी परसेंट, पच्चीस लाख का नाइन्टी परसेंट बोलो, पच्चीस लाख इंटू नाइन्टी परसेंट मतलब twenty two lakh fifty thousand. To to debenture application account, to debenture application account twenty two lakh fifty thousand
Good evening sir.
Application account.
application account. हाँ आगे हो गया। अगला बोलो क्या करना है? अभी डिबेंचर एप्लीकेशन से डिबेंचर में ट्रांसफर करना ना, लेकिन डिस्काउंट भी है। एंट्री क्या होगी? Debenture application account debit twenty two lakh fifty thousand लिखो, debenture application account debit twenty two lakh fifty thousand लिखा, debenture application account debit twenty two lakh fifty thousand. आगे discount account debit, discount on debenture account debit two lakh fifty thousand, two lakh fifty thousand to to twelve percent debentures, sorry fourteen percent है ना, फोर्टीन परसेंट डिबेंचर्स अकाउंट। आगे लिखा two twelve fourteen percent debenture कितना, पच्चीस लाख लिखा ना। आगे सिचुएशन कौन सी? बी, ऐसा नहीं, हाँ बी, सिचुएशन बी। आगे पहले तो एसेट की एंट्री करो, एसेट लेने की एंट्री करो और बाद में उसके बदले में डिबेंचर्स देंगे। एंट्री के बोलो, asset account debit ten lakh to vendor account, asset account debit ten lakh to vendor account.
कौन सी
हाँ
कौन सी
Asset लेने की।
आगे सिचुएशन बी, आगे हाँ बोलो, वेंडर्स अकाउंट डेबिट कितना, दस लाख का है ना, वेंडर्स को देंगे दस लाख, लेकिन कितने के, बारह लाख पचास हजार उसकी फेस वैल्यू है, बारह लाख पचास हजार की फेस वैल्यू है, वो दस लाख के शेयर्स के, सॉरी दस लाख के एसेट के बदले में दे रहे। अभी मतलब आपके डिबेंचर डिस्काउंट पे जा रहे हैं या प्रीमियम पे जा रहे हैं? डिस्काउंट पे जा रहे हैं प्रीमियम पे? डिस्काउंट पे जा रहे हैं ना, मतलब डिस्काउंट कितना है, दो लाख पचास हजार ना, तो दो लाख पचास हजार का डिस्काउंट है। समझ में आ गया? क्योंकि आपकी एसेट कम किए ज्यादा दे दो ना डिबेंचर्स, मतलब ज्यादा डिबेंचर दे दो, मतलब क्या कम प्राइस पे दे दो, डिस्काउंट पे दे दो। तो ले बोलो आगे एंट्री क्या होगी, क्या होगी एंट्री? वेंडर अकाउंट डेबिट कितना, ten lakh, vendor account debit ten lakh, discount on debenture account debit two lakh fifty thousand, two two क्या कितने percent, fourteen percent debenture account, vendor account debit किया ना पहले ten lakh, discount on debenture account debit two lakh fifty thousand, two twelve sorry fourteen percent debentures account कितना, ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड। अगला सी, सी में क्या हुआ, इसे बैंक बैंक लोन लिया ना, उसके लिए कोलेटरल सिक्योरिटी दिया, एक एंट्री होगी कौन सी, bank account debit to bank loan account, लिखो बैंक अकाउंट सी के लिए, C bank account debit to bank loan account कितना, टेन लाख है ना, टेन लाख लोन की एंट्री होगी। अभी अगला है कि आपको कोलेटरल सिक्योरिटी के लिए जो गुड गुड्स दिए उसकी एंट्री करनी है या नहीं करनी, it's your choice, ये आपकी चॉइस है, करनी है नहीं करनी आपकी चॉइस है, और नहीं करनी है तो नीचे नोट लिख दो, ठीक है, नोट लिखो नीचे, नीचे नोट लिखो, नोट क्या लिखनी है,
Loan into
again no entry is required when debentures are given as given as बोलो collateral security, debentures are given as collateral security, no entry is required when debentures are given as collateral security. And if entry is passed, if entry is passed then entry is passed then entry shall be क्या होनी चाहिए, हाँ, debenture suspense account debit to fourteen percent debentures account.
उसमें अमाउंट क्या लेना है? ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड ना।
हाँ
Twelve lakh fifty.
done. Entry debenture suspense account debit to fourteen percent debentures account, वही एंट्री है, कुछ अलग नहीं है। अगला क्या है? Treatment of discount और oblique loss on issue of debentures. Treatment of discount oblique loss on issue of debentures, क्या होगा? डिस्काउंट का ट्रीटमेंट याद है कल मैंने बताया था दो तरह से होता है। एक तो पांच साल के एंड में डायरेक्टली रिपेमेंट किया तो हर साल क्या होगा? इक्वल। लेकिन हर साल आप इक्वल इंस्टॉलमेंट दे दो तो इसका मतलब पहले कितने इंस्टॉलमेंट यूज किए? पांच, बाद में चार, याद है क्या कल पढ़ाया था? ठीक है, तो उस केस में sum of years digit method से जाओ, ये मैंने आपको बोला था। अभी इसमें वो डिस्काउंट का कैलकुलेशन आ रहा है, मतलब डिस्काउंट का हमें पूछ रहे कैसे करना है। देखो कौन है ये? एच डी सी, एफ कहाँ कहाँ गया? ठीक है, एच डी सी, हाँ। Issues one lakh twelve percent debentures of hundred each at ninety four, मतलब देखो नाइन्टी फोर पे मतलब छह रुपए का क्या है डिस्काउंट, क्या है डिस्काउंट। ओके, तो छह रुपए का डिस्काउंट, ठीक है, तो छह रुपए का डिस्काउंट है और कितना होता है टोटल डिस्काउंट?
छह लाख
हम बचपन में डिस्काउंट छह लाख, ठीक है, तो छह लाख होता है। तो ऐसे केस में क्या करना है और पेमेंट कब होने वाला है?
end of
पांच साल में हर साल इक्वल इंस्टॉलमेंट या या and and में कैसे होने वाला है, कैसे होने वाला है?
end of the year end में
The debenture redeemable at the end of five years, मतलब हर साल आपने कितने इंस्टॉलमेंट्स यूज किए? पांच। देखो ध्यान से सुनो, मैंने अगर पहले साल दो लाख वापस किए होते, मतलब मान लो दस लाख में से दो लाख वापस किए होते, बाद में अगले साल दो लाख, तो ऐसे पांच इंस्टॉलमेंट में वापस करने वाला हूं ना, तो पहले कितने इंस्टॉलमेंट यूज किए? पांच, बाद में एक इंस्टॉलमेंट दे दी, कितने यूज किए? चार, बाद में तीन। तो डिस्काउंट भी उसी प्रोपोर्शन में जाना चाहिए ना जिस प्रोपोर्शन में आपने अमाउंट यूज किया हर साल। पहले साल आपने पांच इंस्टॉलमेंट यूज किए तो वहां पे आपको क्या करना पड़ेगा? Five S to four S to three S to two S to one में डिस्काउंट डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। समझ में आया? लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं, यहाँ पे डायरेक्टली पेमेंट पांच साल के एंड में दिया जा रहा है। मतलब पहले साल भी पांच इंस्टॉलमेंट सीधे, सेकंड ईयर भी वापस कुछ भी नहीं किया ना, तो पांच इंस्टॉलमेंट पेंडिंग है ना। थर्ड ईयर में भी ऐसा ही था, मतलब हर साल का क्या आता है इक्वली आता है ना, five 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 five.
ठीक है। तो ऐसे केस में हमें यहाँ पे क्या करना है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है। कितना डिस्काउंट, छह लाख ना, तो पांच साल में इक्वली मतलब क्या, पांच साल में equally one lakh twenty thousand each year, one lakh twenty thousand क्या ईच ईयर, क्लियर। तो चलो लिखो यहाँ पे, लिखो टोटल क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, amount of discount, amount of बोलो अमाउंट ऑफ डिस्काउंट, ठीक है। तो लिखा amount of discount, total discount छह रुपए पर शेयर है ना, सिक्स परसेंट है हंड्रेड के ऊपर, तो वन लाख डिबेंचर्स है और छह रुपए पर डिबेंचर, टोटल डिस्काउंट कितना होता है, छह लाख। और क्या करना है, रिटर्न ऑफ कैसे,
End of five.
Equally in five years, छह लाख डिवाइड बाय पांच, तो हर साल कितना आता है बोलो, one lakh twenty thousand each year. Done. इसी जगह पे ऐसा होता, इसी जगह पे मान लो ऐसा होता कि one lakh into one lakh into hundred मतलब कितना, वन करोड़ होता, और वन करोड़ में से हम क्या करें, हर साल ट्वेंटी लाख ट्वेंटी लाख वापस करें। फॉर एग्जाम्पल ट्वेंटी लाख नहीं, मतलब नाइन्टी फोर लाख का वन फिफ्थ जो भी आता है कितना, थर्टीन लाख एटी आ गया, Eighteen lakh eighty, okay eighteen lakh eighty thousand आ रहा है। तो ये आप वापस करो, इसका मतलब क्या होता क्या होता है कि आप हर साल एक इंस्टॉलमेंट रिटर्न करो, तो हर साल एक इंस्टॉलमेंट रिटर्न करो, मतलब टोटल पांच इंस्टॉलमेंट जाने वाले हैं। पहले साल कितने इंस्टॉलमेंट्स यूज किए, पांच, बाद में एक वापस कर दी, मतलब जितने पैसे लिए तो उसमें से वन फिफ्थ वापस कर दिया ना, तो कितना बचा, फोर, बाद में तीन। तो आपको ये डिस्काउंट कैसे राइट ऑफ करना पड़ता, five S two four S two three S two two S two one में। क्लियर, कोई डाउट? नो। यहां पे ऐसा था कि एक साथ पूरा पैसा एंड में दिया जाएगा। डन, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व मतलब आपके बुक में कौन सा है, इलेवन, ओके चलो। कंपनी इश्यूड वही है, twelve percent debentures of the face value, ठीक से सुनना, twelve percent debentures of the face value ten lakh, ten lakh के डिबेंचर्स इशू के face value at ten percent discount, मतलब नाइन लाख में इश्यू हो गए, फेस वैल्यू टेन लाख है, टेन परसेंट डिस्काउंट पे मतलब कितना, nine lakh. On first January two thousand seventeen, debenture interest after deducting tax at source at ten percent was payable on thirtieth June and thirty-first of December every year. All the debentures were to be redeemed after the expiry of five years period. और सभी डिबेंचर रिडीम कब करने हैं, पांच साल के बाद में, हर साल नहीं, पांच साल के बाद में। मतलब डिस्काउंट जो राइट ऑफ होगा, अगर कुछ हो तो कैसे राइट ऑफ होगा, डिस्काउंट अगर कुछ हो तो कैसे राइट ऑफ होगा, हर साल इक्वली ना, क्योंकि हर साल पेमेंट नहीं करना वापस, हर साल equally, right. All the debentures were to be redeemed after the expiry of five years at at five percent premium, pass journal entry. तो पहले तो डिस्काउंट कैलकुलेट कर लो, कितना था डिस्काउंट, तो देखो टेन परसेंट डिस्काउंट है वो पांच परसेंट प्रीमियम है, मतलब टोटल कितना हो गया, ध्यान दो, सौ रुपए में से टेन परसेंट डिस्काउंट है, नाइन्टी मिलेंगे, और वापस करते वक्त पांच परसेंट प्रीमियम देना है, मतलब सौ रुपए के ऊपर प्रीमियम होता है ना, तो कितना, पांच रुपए, मतलब एक सौ पांच मिले, नाइन्टी दिए कितने, एक सौ पांच। ये नाइन्टी का इफेक्ट है, ठीक है। तो नाइन्टी लिए और दिए कितने, एक सौ पांच, मतलब कितने, पंद्रह रुपए का लॉस हुआ ना, ऐसा लॉस होगा ही, नाइन्टी का प्रॉब्लम ही है, ठीक है। तो आप अगर नाइन्टी लेते हो तो लॉस होगा, क्लियर, दस रुपए तो पक्का लॉस है, ठीक है, प्लस आप जो एक्स्ट्रा देते हो वो अलग लॉस, समझ आ गया। तो फिफ्टीन रुपीज का लॉस यहाँ पे दिख रहा है, और कितने डिबेंचर्स के पीछे, दस लाख डिबेंचर्स के पीछे, नहीं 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 दस लाख नहीं, आ, दस लाख तो फेस वैल्यू है ना, डिवाइड बाय हंड्रेड कर दो, हंड्रेड एज्यूम करके चल रहा हूं मैं, हंड्रेड रुपीज फेस वैल्यू है, कितना आता है टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड के ऊपर अगर आप देखते हो तो पांच हजार सही, पांच रुपये पर पर डिबेंचर कितने आते हैं, पचास हजार आता है ना फिर, तो एज्यूम कर लो। अगर देखो, या एज्यूम करने की भी जरूरत नहीं, सिंपल बात है, दस लाख का नाइन्टी परसेंट मिला मतलब नाइन लाख मिला, और वो देते वक्त कितना देना है, दस लाख प्लस पांच परसेंट मतलब दस लाख पचास हजार, मतलब डेढ़ लाख का क्या हो गया, लॉस हो गया ना, लॉस हो गया डेढ़ लाख का, ठीक है। अभी डेढ़ लाख के लॉस में प्रीमियम कितना देना है,
पाँच पाँच
मतलब पांच लाख ही देना है ना, डिस्काउंट का दस लाख है, ओके, और प्रीमियम का पांच लाख देना, प्रीमियम जो एक्स्ट्रा देना है।
पाँच
किसी को कोई डाउट है तो बोलो, एंट्री क्या करनी है, बैंक अकाउंट डेबिट कितना, ten lakh into minus ten percent ना,
nine nine lakhs
discount कितना है टेन परसेंट ना,
one lakh
one lakh, नहीं टोटल डिस्काउंट अभी लॉस लिखना है ना, उसमें डिस्काउंट और प्रीमियम पेबल दोनों है, फिफ्टीन ना, ten lakh into ten lakh, ten lakh into ten percent plus
five
ten lakh into five. ये दोनों मैंने अलग लिखा है इंटेंशनली, दस परसेंट डिस्काउंट और पांच परसेंट एक्स्ट्रा देने हैं, वो टोटली पंद्रह रुपये का लॉस है। तो ये क्या है, क्या है डिस्काउंट, और ये क्या है प्रीमियम पेबल ना, कितना आता है
three lakhs
fifteen lakh के डेढ़ लाख, डेढ़ लाख आता है ना।
three lakhs
debenture account में कितना ट्रांसफर करना है, only face value to,
securities में जाएगा।
कितना? वन लाख सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड ना प्रीमियम पेबल। ऐसा क्यों कर रहे हो आज? तो सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड है ना, प्रीमियम पेबल फिफ्टी है। ध्यान दो, कभी भी याद रखना जब आपका लॉस होता है तो उसमें दो कंपोनेंट्स हो सकते हैं। एक तो आपने जो डिस्काउंट दिया फेस वैल्यू से कम, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे दस परसेंट दिया है ना, वो दस लाख सॉरी एक लाख, दस लाख के ऊपर टेन परसेंट एक लाख, और प्लस आप जब रिपेमेंट करने वाले हो तो पाँच परसेंट एक्स्ट्रा देने वाले, पाँच परसेंट किसके ऊपर एक्स्ट्रा? फेस वैल्यू के ऊपर, तो उसके ऊपर पाँच परसेंट कितना आता है? पचास हज़ार। तो टोटल आपने लॉस दिखा दिया डेढ़ लाख, बराबर, ओके। तो ऊपर नाइन लाख रुपीज कैश में मिल गए, वो नाइन लाख कहाँ पे जाएंगे? डिबेंचर्स में जाएंगे ना, वो नाइन लाख तो जाएंगे, प्लस डिबेंचर्स में कितना जाना होता है फेस वैल्यू ना, तो एक लाख कम पड़ रहा है, तो एक लाख हमने लॉस से ट्रांसफर कर दिया, डिस्काउंट से ट्रांसफर कर दिया, और बाकी पचास हजार क्या करना है? प्रीमियम पेबल है। कोई डाउट? नो, पक्का? ये एंट्री कर दी। उसके आगे एग्जाम में सिर्फ नरेशन लिखना है, नरेशन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में नरेशन लिखना ही है। अभी हम क्या है कि नरेशन ऑब्वियसली जो आपने समझा वही वहां पे लिखना है, उसमें कोई चेंज नहीं है। आगे बोलो क्या करेंगे, क्या करेंगे आगे? इंटरेस्ट कब दिया जाता है बोलो? तीस जून और थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तीस जून और थर्टी फर्स्ट दिसंबर। आपका ईयर एंड कब आता है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर है ना, तो बोलो थर्टी जून को एंट्री कर दो, तीस जून सत्रह। एंट्री किसकी? एंट्री की ना, सॉरी इंटरेस्ट की, इंटरेस्ट की, एंट्री की, इंटरेस्ट की, हाँ
क्या हो रहा है?
सर बताइए सर चढ़ नहीं है, पानी चढ़।
हाँ, एंट्री किसकी करनी है? इंटरेस्ट की। इंटरेस्ट कितना? छह महीने का दस, कितना? बारह परसेंट डिबेंचर्स है ना, बारह परसेंट ये क्या है? रेट ऑफ इंटरेस्ट है। डिबेंचर के आगे जो होता है नंबर वो क्या होता है? इंटरेस्ट रेट। बारह परसेंट ये साल भर का है, हमें छह महीने का देना है। छह महीने नहीं, कब से? फर्स्ट जनवरी को इशू किया ना, फर्स्ट जनवरी सेवनटीन। कितने दिन हो गए? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, छह महीने हो गए। हाँ ठीक है, तो छह महीने हो गए, छह महीने का डिप्रिसिएशन सॉरी इंटरेस्ट कितना? हाँ कितना? आधा ही ना, बारह परसेंट का आधा कितना? छह परसेंट। लेकिन इसमें से क्या बोला उन्होंने, ध्यान दो, deduct T D S tax deducted at source, अगर कितना? Ten percent. मतलब अगर छह परसेंट जो भी कैलकुलेशन आता है इंटरेस्ट का वो कैलकुलेट करो, उसमें से दस परसेंट पे नहीं करना, वो गवर्नमेंट को देना होता है।
मतलब जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अगर मैं एकेडमी से पेमेंट लेता हूं, मैं एकेडमी से पेमेंट लेता हूं तो उस केस में एकेडमी की तरफ से पेमेंट जो होता है ना वो क्या किया जाता है, टी डी एस कट करके दिया जाता है। और वो टी डी एस मतलब मेरा जो इनकम है वो इनकम अगर बनता हो दस हजार रुपए महीने का, हाँ दस हजार रुपये अगर बनता हो तो उसमें से टेन थाउजेंड कट होगा, सही, हाँ क्या हो रहा है, हाँ हाँ अरे
सर चढ़ गए आपको।
ठीक है, हाँ, क्या हो रहा है, हाँ टेन थाउजेंड में से टेन परसेंट मतलब कितना, वन थाउजेंड, ठीक है, वन थाउजेंड कट होगा और मुझे मिलेगा नाइन थाउजेंड। वो वन थाउजेंड क्या होगा, एकेडमी की तरफ से गवर्नमेंट के पास डिपॉजिट किया जाएगा मेरे नाम से टैक्स। मतलब पेमेंट करते वक्त सोर्स जहां से इनकम आ रहा है, मेरा इनकम कहां से आ रहा है, एकेडमी से, तो ये सोर्स है ना मेरे लिए। सोर्स ऑफ इनकम क्या है कि एकेडमी से इनकम मिलता है मुझे, जो भी वहां पे फीस या जो भी फीस का शेयर मिलता है, ठीक है, तो उसमें से वहां पे क्या है कि सोर्स से ही गवर्नमेंट बोलता है सोर्स से ही कुछ टैक्स डिडक्ट करो। मतलब गवर्नमेंट को मुझ पर भरोसा नहीं कि मुझे पैसे मिलने के बाद में मैं टैक्स पे करूंगा या नहीं करूंगा। इस वजह से जो पेमेंट करे उसको ही बोला गया कि तुम एक काम करो, जब पेमेंट करते हो तो उस वक्त टेन परसेंट कट करो या जो भी रेट होगा, और ये टेन परसेंट गवर्नमेंट के पास एज एन टैक्स मेरे नाम से डिपॉजिट कर दो। मतलब अगर पहले से टेन परसेंट डिपॉजिटेड है तो ये एंड पे मुझे दिखाना ही पड़ेगा ना कि टेन परसेंट टैक्स कैसा है। मुझे अगर रिफंड मांगना है वो टेन परसेंट, तो भी ये दिखाना पड़ेगा कि टेन परसेंट रिफंड क्यों मांग रहे हो, आपका इनकम कितना है। मतलब कंपल्शन बन जाता है। तो एक बार मुझे पैसा मिल गया, मैं बाद में टैक्स पे करूंगा नहीं करूंगा, ऐसा हो जाता है। इस वजह से वहां पे क्या है कि टी डी एस ये कंसेप्ट इंट्रोड्यूस की गई। अच्छा, ऐसा आपके दिमाग में आ सकता है कि सर अगर उन्होंने टेन परसेंट नहीं कट किया तो क्या, तो वो दस हजार जो मुझे पे किए ना वो उनके लिए एक्सपेंसेस अलाउड नहीं होते। मतलब टैक्स उनको दस, वो जो दस हजार है जिसके ऊपर उन्होंने दस परसेंट टी डी एस कट नहीं किया, वो उनके लिए एक्सपेंसेस अलाउड नहीं होंगे। वो ये नहीं दिखा सकेंगे ये खर्चा है किसी को पेमेंट किया, तो उनका इनकम क्या होगा, अगर वो अलाउड नहीं होगा तो इनकम ज्यादा दिखाई देगा ना, तो उनको टैक्स देना पड़ेगा एक्स्ट्रा। इस वजह से कंपल्सरी उनको काटना ही पड़ता है अगर वो एक्सपेंसेस दिखाने हो उनको, मुझे जो पेमेंट किया वो एक्सपेंसेस दिखाने हो तो उनको दस परसेंट काटना ही पड़ेगा। मतलब आप देखो दस हजार रुपये मिलते हैं, उसमें दस हजार रुपये, उसमें से भी एक हजार टी डी एस कट होता है, तो हाथ में कितने आते हैं, नौ हजार रुपये। देखिए हाँ हाँ क्या करूँ, दूसरा कोई ऑप्शन भी तो नहीं है, पेट कैसे, मतलब पापी पेट का सवाल है, क्या कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा कोई आपके पास जॉब हो अच्छा खासा तो बता देना मुझे। हाँ हाँ
इधर तुझ्याकडे असेल ना?
तीन जागे बस वाटर प्लांट में तीन जगह खाली है।
किसके?
वाइन वाइन शॉप तो
हाँ ठीक है, मैं बात करता हूँ तुझसे, जॉब कहाँ पे। हाँ हाँ ठीक है, बाद में। तो कहना यहाँ पे है, ये समझ में आ गया कंसेप्ट। दस हजार में से वन थाउजेंड कट होके नाइन थाउजेंड मिलेंगे, वो वन थाउजेंड कहाँ पे जाएंगे? गवर्नमेंट के पास। अगर मेरा इनकम एग्जम्पशन लिमिट से ज़्यादा नहीं है, आगे आपको डिटेल में टैक्स में पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। अगर मेरा मेरा इनकम टैक्स लिमिट से ज़्यादा नहीं है तो ऐसे केस में मैं रिफंड मांग मांग सकता हूँ, लेकिन उसके लिए रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, वो बोलना पड़ेगा कि मेरा इनकम जो है ढाई लाख से कम है तो मेरे ऊपर टैक्स लगता ही नहीं, मेरा टैक्स कट किया उन्होंने आपके पास दे दिया तो मेरा वापस कर दो, तो वापस मिल मिल सकता है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट देते वक्त पहले ही टेन परसेंट कट करना है, समझ में आ रहा है? टेन परसेंट कट करना है। तो डिबेंचर इंटरेस्ट कितना है टोटल? डिबेंचर इंटरेस्ट बोलो, debenture holders sir debenture interest कितना है बोलो, कितना?
Six percent.
Six percent. कितने के ऊपर? फेस वैल्यू के ऊपर होता है ना, ten lakh into twelve percent into six upon twelve, कितना आता है? सिक्सटी थाउजेंड। कितना आता है? सिक्सटी टू। डिबेंचर होल्डर को एक्चुअल में कितना देंगे? एक्चुअल में डिबेंचर होल्डर को कितना देंगे? पूरा देंगे या नाइन्टी परसेंट देंगे? Ninety percent, sixty thousand into ninety percent, fifty four thousand. To to क्या? Tax deducted at source. Company ने इतना टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स मतलब कट कर लिया उनके उनके पेमेंट से छह हजार। अभी कंपनी उसके डायरेक्टर्स इसके ऊपर पार्टी करना चाहते हैं, छह हजार रुपये हमने दिए नहीं ना उनके, पार्टी कर सकते हैं नहीं, क्या करेंगे आगे? गवर्नमेंट को पेमेंट कर देना है, मतलब डिबेंचर होल्डर को पेमेंट करना है और ये टी डी एस का भी पेमेंट करना है ना। तो अगली एंट्री क्या आ जाएगी? Debenture holder account debit, receiver है ना, उनको फिफ्टी फोर थाउजेंड पे करने ना, debenture holder account debit, T D S account debit to bank account, दोनों का भी पेमेंट करना ना। डिबेंचर होल्डर कितने हैं? फिफ्टी फोर और टी डी एस के छह, तो एंट्री बोलो,
Debenture holder account debit fifty four thousand.
debenture holders account debit
Account debit fifty four thousand.
fifty four thousand to
To T D S account
sorry T D S account, मतलब टैक्स डिडक्टेड एट
six thousand.
कितना? छः,
To bank account
to bank
sixty thousand.
कितना?
Sixty thousand.
Sixty thousand. Done.
ये वही एंट्री कब, थर्टीएथ जून, फिर से अगली एंट्री कब आएगी, thirtieth sorry thirty first December, वही एंट्री आएगी, सेम एंट्री आ जाएगी, उस कुछ फर्क ही नहीं ना, कोई चेंज ही नहीं हुआ। तो तो मैंने देखो मेरे जैसा स्पीड किसी का नहीं है। आप एंट्री करने में कितना टाइम लगाओगे? यस डन, खत्म। हाँ आप लिखो आगे, हाँ फिर से यही एंट्री पास करनी है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, सेम सेम, क्योंकि अगले छह महीने का इंटरेस्ट, उसमें से टेन परसेंट टी डी एस, बाद में टी डी एस पे किया और डिबेंचर होल्डर को भी पे किया। समझ आ गया? ये एंड पे फिर से वही छह महीने की एंट्री। आगे बोलो, यही जो इंटरेस्ट साल लिखा हो गई एंट्री, अरे सच में लिखना है पूरा इतने कम टाइम में,
लिखे हाँ पूरा सर क्या है?
फिर से लिखा ना, नहीं तो आप गलती कर दोगे बाद में एग्जाम में एक ही बार एंट्री करके आओगे, ऐसा नहीं है, ये दो बार एंट्री है, ठीक है। मैं नहीं लिख रहा हूं क्योंकि मुझे एग्जाम नहीं देनी है, लेकिन आप लोगों को एग्जाम देनी है। आगे इस साल का जो इंटरेस्ट है वो कहां पे जाएगा, पी एंड एल अकाउंट। कितना इस साल का इंटरेस्ट, इस साल का इंटरेस्ट पी एंड एल अकाउंट में जाएगा, कितना है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। साठ हजार पहले दिए, अभी साठ हजार। आपके दिमाग में आ सकता है sir actually fifty four thousand ही दिए, बट फिफ्टी फोर थाउजेंड और गवर्नमेंट को छः हज़ार दिए, हमने तो साठ हज़ार ही गए ना, ठीक है। तो एक लाख बीस हज़ार एंट्री बोलो, P and L account debit to debenture interest account, P and L account debit to debenture interest account, one lakh twenty thousand. Debenture P and L account debit to debenture interest account one lakh twenty thousand. आगे जो डिस्काउंट है ध्यान रखना, जो डिस्काउंट है कितना, डेढ़ लाख का ना हमने डिस्काउंट दिया, टोटल लॉस डेढ़ लाख का है, उसमें से पी एंड एल अकाउंट में कुछ जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? उसमें से कुछ पी एंड एल अकाउंट में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? यस, पी एंड एल अकाउंट में जाना चाहिए। क्यों, कितना जाना चाहिए? डेढ़ लाख में से कितना पी एंड एल अकाउंट में जाना चाहिए, कितना जाना चाहिए? डेढ़ लाख में से वन लाख कैसे? कितनी लाइफ है देखो ना, फाइव इयर्स है ना, लाइफ कितनी है डिबेंचर की, फाइव इयर्स, तो कितना जाना चाहिए?
Thirty thousand thirty thousand. तो बोलो एंट्री बोलो, P and L account debit to discount, to discount oblique loss on debentures, कितना वहां पर लिख देना one lakh fifty thousand into one fifth या one lakh fifty thousand divided by five, कितना आता है थर्टी थाउजेंड। इसको नरेशन क्या लिखेंगे, being being discount oblique loss related to current year is written off, is written off. अगला last on first April seventeen क्या है, शेरू लिमिटेड, शेरू लिमिटेड। तो शेरू लिमिटेड क्या है, वन लाख, अरे हाँ इश्यूड कितने, वन लाख, वन लाख क्या है, twelve percent debentures of hundred each at a discount of five percent redeemable on thirty first March two thousand twenty twenty two. Issue was oversubscribed by twenty thousand debentures who were refunded their money. Interest is paid annually on thirty-first March. You are required to prepare. You are required to prepare. आपको prepare करना है क्या, जर्नल जर्नल एंट्रीज, आगे बाद में डिस्काउंट उसका अकाउंट और interest account and debenture holders account assuming T D S is deducted, जैसा भी एंट्री की थी टी डी एस की एंट्री। अभी यहाँ पे याद रखना, ओके ये अकाउंट तो आपको बना के लाने हैं, हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो क्या करना है, आ, पहले तो वन लाख हंड्रेड का है ना, डिस्काउंट कितना है पाँच परसेंट, मतलब वन लाख इंटू हंड्रेड कितना आता है वन करोड़, उसका पाँच परसेंट डिस्काउंट मतलब कितना आता है पाँच लाख ना। और प्रीमियम पेएबल है क्या, कुछ कुछ प्रीमियम पेएबल है नहीं है ना प्रीमियम पेएबल, मतलब बेसिकली आपका लॉस कितना है पाँच लाख, और लाइफ कितनी है, लाइफ कितनी है डिबेंचर की लाइफ कितनी है फाइव ईयर्स। तो पेमेंट हर साल थोड़ा थोड़ा देना है या पाँच साल के बाद में, पेमेंट हर साल थोड़ा थोड़ा देना है या पाँच साल के बाद में। इंटरेस्ट पेड एनुअली है वो, इसका डिबेंचर का पेमेंट नहीं है, वो इंटरेस्ट तो एनुअली दिया जाता है ना, इंटरेस्ट का कोई टेंशन नहीं। तो यहाँ पे कुछ बताया नहीं, इसका मतलब क्या है पाँच साल के बाद ही होगा। तो इसका मतलब वो जो पाँच लाख का डिस्काउंट है वो क्या करना है, हर साल एक लाख एक लाख करके क्या करना है। पहले तो देखो एंट्री क्या आएगी, bank account debit discount account debit, मतलब डिस्काउंट को डेबिट मिलेगा पांच लाख का। हर साल के एंड में क्या करना है, वहां से एक लाख उठा के डिस्काउंट को एक लाख का क्रेडिट करेंगे, पी एन एल अकाउंट को डेबिट कर देंगे। हर साल एक लाख का क्रेडिट करते जाना है, बाकी का बैलेंस वहां पर रहेगा।
तो अगले साल क्या होगा, बैलेंस कितना दिखाई देगा, चार लाख। फिर से अगले साल के एंड में एक लाख, एक लाख पी एन एल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, बचेगा कितना, तीन लाख। फिर से थर्ड ईयर के एंड में एक लाख ट्रांसफर करेंगे, बैलेंस कितना बचेगा, दो लाख। तो ये इस तरह से अकाउंट बनाना है हर ईयर एंड पे। दूसरा कौन सा अकाउंट बनाना है, बनाया उन्होंने, बोला है उन्होंने इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट की एंट्री क्या आ जाएगी, डिबेंचर इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट, कितना आता है, देखो एक लाख इंटू हंड्रेड, एक करोड़ का फेस वैल्यू है ना, उसके ऊपर कितना परसेंट, उसके ऊपर कितना परसेंट, बारह परसेंट ना। देखो एक लाख इंटू हंड्रेड और एनुअली पेमेंट हो रहा है, छः छः महीने के बाद में नहीं, कैसे छः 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 पे नहीं, कैसे हो रहा है, एनुअल। तो एनुअली कैलकुलेट करना है ईयर एंड पे कितना होता है, one crore into twelve percent कितना आता है, वन लाख ट्वेंटी नहीं ट्वेल्व लाख, कितना आता है ट्वेल्व लाख। तो एंट्री क्या आएगी, डिबेंचर इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट, तो डिबेंचर इंटरेस्ट को ट्वेल्व लाख का डेबिट, डिबेंचर इंटरेस्ट को तो ट्वेल्व लाख का डेबिट आ जाएगा ना, और वो ईयर एंड पे क्या करना है, पी एन एल अकाउंट में ट्रांसफर कर देना। हर साल के एंड में ट्वेल्व लाख डेबिट, हर साल वही रहने वाला है, ट्वेल्व लाख डेबिट और बाद में पी एन एल अकाउंट को ट्रांसफर कर दो, ठीक है। तो वो चलने वाला है। उसके बाद में आपको कौन सा अकाउंट बनाया है, डिबेंचर होल्डर। लेकिन डिबेंचर होल्डर को कितना मिलेगा, डिबेंचर होल्डर को कितना मिलेगा, टेन परसेंट कम ना, मतलब कितना मिलेगा, one one sorry ten lakh eighty thousand, ten percent कम टेन लाख एटी थाउजेंड मिलेगा। तो उनके बुक में आप क्या करोगे, उनके बुक में एंट्री क्या करोगे, डिबेंचर होल्डर को क्या करोगे, क्रेडिट कर दोगे, कितना, टेन लाख एटी थाउजेंड, और पेमेंट कितना करोगे, to bank ten lakh eighty thousand, बराबर। पहले क्रेडिट किया कि डिबेंचर देना, इंटरेस्ट देना है, और बाद में दे दिया बैंक से। इस तरह से अकाउंट वहां पे क्या बनाना है। क्लियर, कोई डाउट है? तो डिबेंचर होल्डर कैसे, डिबेंचर होल्डर क्या एंट्री आ जाएगी, to debenture holder to T D S आया था ना, डिबेंचर होल्डर, ठीक है। या कुछ जगह पे ऐसा किया जा सकता है, ठीक से सुनो, कुछ जगह पे ऐसा किया जा सकता है, debenture interest account debit twelve lakh to debenture holders twelve lakh. सुनो, अरे पहले हमने क्या किया था लास्ट एंट्री में, debenture debenture interest account debit to debenture holder ten percent cut करके टू टी डी एस। उसकी जब एंट्री ऐसी भी हो सकती है क्या, debenture interest account debit twelve lakh to to क्या, डिबेंचर होल्डर ट्वेल्व लाख, और बाद में debenture holders account debit twelve lakh to bank कितना, ten lakh eighty thousand to T D S कितना, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ऐसा भी किया जा सकता है, दोनों में से जो भी है एक कोई तो चॉइस आप ले सकते हो, ठीक है। समझ में आ गया, फर्क समझ में आ गया? अल्टीमेटली वही हो रहा है। पहले हमने डिबेंचर होल्डर को बारह लाख क्रेडिट किया और बाद में डिबेंचर होल्डर को कितना दिया, दस लाख अस्सी हजार दिया ना।
या फिर दूसरा ऑप्शन, क्रेडिट करते वक्त डिबेंचर होल्डर को क्रेडिट करते वक्त कितना क्रेडिट कर दो, टेन लाख एटी थाउजेंड, और उतना पे कर दो और टी डी एस में एक लाख बीस हजार दिखा दो। क्लियर? आपके पास चॉइस है, कोई डाउट? नो। इसका अकाउंट हर साल के एंट्री एग्जैक्टली सेम ही है हर एक केस में। जैसे डिस्काउंट में क्या है, पांच लाख में से हर साल एक लाख एक लाख पीएनएल अकाउंट में डालते जाना है। पांच लाख डिस्काउंट को डेबिट मिलता है, एक लाख क्रेडिट करके पीएनएल अकाउंट में भेज दो, हर, हर साल वैसे ही। इंटरेस्ट का क्या, हर साल twelve lakh twelve lakh twelve lakh twelve lakh. But में डिबेंचर होल्डर्स में क्या, हर साल ten lakh eighty thousand ten lakh eighty thousand ten lakh eighty thousand, वही चलने वाला है। क्लियर? कोई डाउट? नो। चलो ओके, बाकी हम ये तो हो गया। अगला क्या होगा, पार्टनरशिप, ठीक है।